सुप्रभात बच्चों, चलिए शुरू करते हैं हिंदी की कक्षा। बच्चों, आज की कक्षा में हम ए की मात्रा सीखेंगे। जिस प्रकार अभी तक आपने आ की मात्रा, छोटी ई, बड़ी ई एवं छोटे ऊ और बड़े ऊ की मात्रा लगाना सीखा था, उसी क्रम में अब हम ए की मात्रा लगाना सीखेंगे। बच्चों, जैसा आपको दिखाई दे रहा है कि ए की मात्रा कुछ इस प्रकार की होती है और यह हमेशा अक्षर के ऊपर की ओर लगती है और जिस भी अक्षर के साथ यह जुड़ती है उसके साथ हमें ए का उच्चारण भी करना होता है। तो चलिए इस वर्णमाला में हम इस ए की मात्रा को जोड़ना सीखते हैं। सबसे पहले क, क में ए की मात्रा जुड़ी तो के। इसी प्रकार ख, ख में ए की मात्रा जुड़ी तो खे। ग, ग में ए की मात्रा जुड़ी तो गे और घ में ए की मात्रा जुड़ने पर घे सुनाई देता है। अब हम आगे देखते हैं च, च में ए की मात्रा चे, छ, छ में ए की मात्रा छे, ज, ज में ए की मात्रा जे और झ, झ में ए की मात्रा झे सुनाई देगा। इसी प्रकार ट, ट में ए की मात्रा जुड़ने पर टे, ठ में ए की मात्रा जुड़ने पर ठे और ड में ए की मात्रा जुड़ने पर डे एवं ढ में ए की मात्रा जुड़ने पर ढे सुनाई देता है। बच्चों, ये अंग, अण, इया इन सब में आप बड़ी कक्षा में मात्रा लगाना सीखेंगे। अब हम आगे देखते हैं त, त में एक ही मात्रा जुड़ने पर ते, थ में एक ही मात्रा जुड़ने पर थे, द में एक ही मात्रा जुड़ने पर दे और ध में एक ही मात्रा जुड़ने पर धे और न में एक ही मात्रा जुड़ने पर ने का उच्चारण करना होता है। इसी प्रकार अब हम देखेंगे प, प में एक ही मात्रा जुड़ी तो पे, फ में एक ही मात्रा जुड़ी तो फे और ब में एक ही मात्रा जुड़ने पर बे, भ में एक ही मात्रा जुड़ने पर भे और म में एक ही मात्रा जुड़ने पर मे का उच्चारण हम करते हैं। अब देखिए य, य में एक ही मात्रा जुड़ने पर ये और र में एक ही मात्रा जुड़ने पर रे इसी प्रकार ल में एक ही मात्रा जुड़ने पर ले, व में एक ही मात्रा जुड़ने पर वे और श में एक ही मात्रा जुड़ने पर शे सुनाई देता है। अब हम आगे देखते हैं। श में एक ही मात्रा शे और स में एक ही मात्रा से। इसी प्रकार ह में एक ही मात्रा हे, क्ष में एक ही मात्रा क्षे और त्र में एक ही मात्रा जुड़ने पर त्रे सुनाई देगा। और आखिर में ज्ञ में एक ही मात्रा ज्ञ और श्र में एक ही मात्रा जुड़ने पर श्रे का उच्चारण हम करेंगे। बच्चों, इसी प्रकार आप भी इस वर्णमाला में एक ही मात्रा को लगा करके इसे पढ़ने और लिखने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।